अब एक सेकंड के लिए इमेजिन करें, एक ब्यूटीफुल, क्लीनर, ग्रीनर और पॉल्यूशन फ्री दुनिया। क्या आप ऐसी जगह में रहना चाहेंगे? कौन नहीं चाहेगा? हम सब एक क्लीनर और पुरअमन एनवायरनमेंट को प्रेफर करते हैं। कोई भी गंदे या अनहेल्दी एनवायरनमेंट में रहने का ख्वाब नहीं देखता है। लेकिन अफसोस, हमारी ज़िंदगियाँ आज ऐसी सिचुएशन में फंसी हुई हैं जहाँ हमारा खूबसूरत एनवायरनमेंट गंदगी, जहरीली गैस, फूड वेस्ट्स और खुली फिजा में मौजूद सीवरेज वाटर से बहुत आलूदा हो गया है और नतीजे में ज़्यादा इन्फेक्शंस और बीमारियों का बाइस बनता है। और अब इस इंतहाई आलूदगी का जिम्मेदार कौन है? ये इंडस्ट्रियलाइजेशन का हद से बढ़ता हुआ और गैर जिम्मेदार पहलू है। अगरचे इंडस्ट्रियलाइजेशन ने हमारे लिविंग स्टैंडर्ड, हमारी हमेशा बढ़ती हुई ज़रूरतों और ख्वाहिशात को पूरा करके बहुत बढ़ाए हैं, इसने मदर नेचर, हमारे ब्यूटीफुल एनवायरनमेंट को तबाह करने में बड़ा किरदार अदा किया है। कैसे, आप पूछ सकते हैं? वेल, ये इंडस्ट्रीज के हिसाब से इंडस्ट्रियल वेस्ट और इन्फ्लुएंस सॉलिड्स, लिक्विड या गैस की सूरत में एनवायरनमेंट में रिलीज करती है। इन एफ्लुएंट्स में बहुत ज़्यादा टॉक्सिक्स और कार्सिनोजेनिक कंपाउंड्स होते हैं जो सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह होते हैं। बहुत ज़्यादा एयर पॉल्यूशन होती है। ये ज़्यादातर कार्स और बसेस जैसी ऑटोमोबाइल से एग्जॉस्ट की वजह से होता है। ये एटमॉस्फेयर में लेड की बहुत ज़्यादा अमाउंट शामिल कर रहे हैं। और बस ये काफ़ी नहीं है, हैवी मेटल्स जैसे कि क्रोमियम्स टेनरीज से इंसानी सेहत में नुकसान पहुंचा रहा है। यहाँ तक कि हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान भी एनवायरमेंटल पोल्यूशन के बड़े स्ट्रेस के अंडर है। हवा के अलावा शदीद वाटर पोल्यूशन होती है। हमारे दरिया और नहरें शहर के सीवरेज और इंडस्ट्रियल वेस्ट जो इसमें मिक्स हो जाता है, इसकी वजह से बहुत आलूदा हो गई हैं। ये मरीन लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है और यही वजह है इनकी तादाद तेज़ी से कम हो रही है। हमारी फ़िश पॉपुलेशन बहुत बुरे तरीके से मुतासर हो रही है। ये दिल को बहुत दुख पहुंचाता है। हकीकत में कुछ कंट्रीज़ में एनवायरमेंटल पोल्यूशन अलार्मिंग लेवल्स तक पहुंच गई है। हमें इस प्रॉब्लम पर बात करनी चाहिए इससे पहले कि सूरत हाल हमारे कंट्रोल से बाहर हो जाए या दुनिया के इकोसिस्टम के बायो कंपोनेंट्स कभी ना भरने वाले नुकसान से गुजरें। और अफसोस, एनवायरनमेंट इस खूबसूरत प्लैनेट पर ज़िंदगी को सपोर्ट करने के काबिल ना रहे। आप इमेजिन कर सकते हैं कि ये कितना तबाहकुन हो सकता है। माय स्टूडेंट्स मायूस नहीं होते, जैसे कि बायोलॉजिस्ट ने एक बार फिर हमारे दिन को बचा लिया है।
बायोलॉजिस्ट ने इस प्रॉब्लम का सीरियस नोट लिया है और हमारे एनवायरनमेंट को कंजर्व करने के लिए सॉल्यूशंस तलाश करने की बहुत कोशिश कर रहे हैं। वो ज़्यादा नज़रअंदाज होने वाले एरियाज़ के दरमियान अवेयरनेस पैदा कर रहे हैं और इंडस्ट्रियलिस्ट को इंडस्ट्रीज इन्फ्लुएंस को ऑब्लिगेटरी रूल के मुताबिक ट्रीट करने का ऑलरेडी कह दिया है। इन्होंने एयर पॉल्यूशन या ज़्यादा प्रिसाइजली गाड़ियों की पॉल्यूशन की प्रॉब्लम को केटर करने के लिए लेड फ्री पेट्रोल भी सजेस्ट किया है। ऑन टॉप ऑफ दैट वो बायो रेमिडिएशन के मुख्तलिफ तरीक़ों की तहकीकात भी कर रहे हैं। कोई आइडिया है कि बायो रेमिडिएशन क्या है? इसका मतलब है लिविंग ऑर्गेनिजम्स की मदद से एनवायरमेंटल पॉल्यूटेंट्स या टॉक्सिक मटेरियल्स को रिमूव या डिग्रेड करना। मिसाल के तौर पर देखा गया है कि एल्गी बायो एब्जॉर्प्शन के ज़रिए हैवी मेटल्स की पॉल्यूशन को कम करती है। वाओ, सुपर नेचुरल ट्रीटमेंट, मैं इम्प्रेस हो गई हूँ। ये तमाम स्टेप्स ऑलरेडी प्रॉमिसिंग लग रहे हैं, लेकिन इससे भी ज़्यादा है। प्लांट्स और एनिमल्स की स्पीशीज़ को मुकम्मल खात्मे से बचाने के लिए बायोलॉजिस्ट ने इंडेंजर्ड स्पीशीज़ की लिस्ट तैयार की है और उन्होंने इनकी हिफाजत की ज़रूरत पर जोर दिया है। इन्होंने अपनी ज़िंदगियां हमारे प्लैनेट अर्थ की हिफाजत के लिए वक्फ कर दी हैं। इन तमाम प्रॉब्लम्स, उनकी कॉजेज़ और यहाँ तक कि उनके सॉल्यूशंस को अच्छी तरह समझने के बाद एनवायरनमेंट की हिफाजत करना और अच्छे मयार पर फैलाना अब हमारी ड्यूटी है। चलें बायोलॉजी के साथ हाथ मिलाते हैं और एनवायरनमेंट को हेल्दी और हैप्पी रखने की जिम्मेदारी लेते हैं। मुझे यकीन है कि हम मिलकर इस दुनिया को बेहतर जगह बना सकते हैं। तो मेरे सुपर एनर्जेटिक और रिस्पॉन्सिबल जूनियर बायोलॉजिस्ट, आगे बढ़िए and colour the world green.